Good afternoon students. So today's topic is electric field intensity on the axial line of dipole. तो क्लास ट्वेल्थ के फ़र्स्ट चैप्टर इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में से ये दो डेरिवेशंस बड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Electric field intensity on the पहला हम निकालते हैं axial line के लिए और दूसरा निकालते हैं हम इक्वेटोरियल लाइन के लिए। तो इन दोनों में से एक ना एक क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है हमारे बोर्ड में, ठीक है? तो इसके लिए बच्चे हम सबसे पहले करेंगे क्या निकालना है हमने electric field intensity on the axial line of dipole. तो मैं आपको इसके लिए सबसे पहले एक अच्छी एडवाइस देता हूँ कि सबसे पहले हम इसमें जो चीज़ हम निकाल रहे हैं electric field intensity, मैंने बताया आपको electric field intensity क्या होता है, ई वेक्टर और पी में पी। तो ये मैंने आपको बताई हुई है चीज़ें पिछले लेक्चर में, ई ऑफ़ पी लिखते हैं हम इसमें। तो अब इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ बच्चे कि electric field intensity on the axial line of dipole जो है, इसके डेरिवेशन के लिए सबसे अब हमने कहाँ पे निकालनी axial line पे। तो सबसे पहले हमें डिफाइन करना चाहिए axial line होता क्या है। तो सबसे पहले आप लिखेंगे axial line हेडिंग डाल के। तो बेसिकली बच्चे axial line क्या होती है, जो ऐसी लाइन जो दो, अगर मैं आपको मैं बोलूँ एग्जांपल जस्ट समझाने के लिए, तो दो आपके अगर डाइ एक अगर मैं अगर डाइपोल की बात करूँ तो डाइपोल में क्या दो चीज़ें होंगी बच्चे, सोचिए ज़रा। तो डाइपोल में दो चीज़ें होंगी, एक दो चार्जेस होंगे, उनका मैग्नीट्यूड क्या होगा बराबर, और पोलैरिटी क्या होगी डिफरेंट, और सेपरेटेड बाय स्मॉल डिस्टेंस, है ना। तो ये ट्वाइस है स्मॉल डिस्टेंस होता है, और एक अगर माइनस क्यू है तो दूसरा क्या होगा प्लस क्यू होगा। तो अब जो लाइन इन दो डाइपोल में दो सेंटर से पास करती है दो चार्जेस के, उसे हम क्या कहते हैं axial line. फिर से सुनिए, axial line क्या है। डाइपोल के केस में जो लाइन दोनों चार्जेस के सेंटर से पास होके निकलती है उसे हम क्या कहते हैं axial line. तो डिफाइन कैसे करेंगे इंग्लिश में, इट इज डिफाइंड एज, तो डिफाइंड तक आप लिख देंगे, defined as the line, defined as a line joining, joining the centre, joining the centre of, किसके सेंटर को ज्वाइन कर रही है, ऑफ टू सेंटर ऑफ, कहाँ पे ज्वाइन करती है बच्चे, joining the centre of two, centre of two charges, दोनों चार्जेस के सेंटर्स को ज्वाइन करती है और फॉर्म क्या करती है, फॉर्मिंग एंड, जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, forming an electric dipole, forming an electric dipole. तो क्या होगी axial line? Axial line is defined as the line joining the centre of the two charges forming an electric dipole. तो ये मैंने एग्जांपल ऊपर समझाया आपको कि अगर एक मेरा माइनस क्यू चार्ज है, दूसरा प्लस क्यू चार्ज है, तो इन दोनों की जो सेंटर में से लाइन पास हो रही है, इनको ज्वाइन कर रही है और इलेक्ट्रिक डाइपोल बना रही है, उस लाइन को हम, ये वाली लाइन हमारी क्या है, एक axial line है, ठीक है। तो ये चीज डायग्राम नहीं बनानी आपने, सिर्फ इसकी डेरिवेशन में फिलहाल यही लिखनी है, electric field intensity on axial line of a dipole. उसमें हम axial line को पहले डिफाइन करेंगे, it is defined as a line joining करके पूरा, उसके बाद डेरिवेशन स्टार्ट करते हैं। तो जो डेरिवेशन स्टार्ट करनी है उसके लिए मैं आपको पता है मैं स्टेप में आपको लिखाना पसंद करता हूँ। तो स्टेप वन जो आपके दिमाग में आपने याद रखना है कि स्टेप वन क्या होगा इसमें, तो उस पर आ जाते हैं। तो बच्चे स्टेप वन आपका क्या है इसमें, सबसे पहले हम कंसिडर करेंगे, let us consider, तो जो हमें पढ़ना है उसको पहले कंसिडर करते हैं। तो हम इलेक्ट्रिक डाइपोल को पहले इमेजिन करेंगे। Let us consider an electric dipole, उसका नाम दे देंगे हम ए बी। ए पे एक चार्ज रहेगा, बी पे दूसरा चार्ज रहेगा, और जब वो दोनों मिल जाएंगे तो वो एक हमें डाइपोल बना के देंगे। तो ये नीचे वाले डायग्राम नहीं बनानी, सिर्फ आप क्या लिखेंगे, let us consider an electric di electric dipole, electric dipole, और उसका नाम क्या दिया हमने, ए बी। क्या नाम दिया हमने बच्चे उसका, ए बी। आगे हम इसमें क्या लिखेंगे बच्चे, तो आगे लिखेंगे it consist. तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, it consist. तो अब डाइपोल में क्या होंगे, दो चार्जेस होंगे, है ना, तो उसके बारे में लिखेंगे it consist of two point charges. तो दो पॉइंट चार्जेस इसमें कंसीडर करने हैं। एक क्या होगा, इन्वर्टेड कॉमा में लिखिए माइनस क्यू, एंड दूसरा क्या होगा बच्चे, प्लस क्यू। ये भी आप ब्रैकेट में डाल कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा में डाल दीजिए। एंड उनके बीच में क्या होगा, सेपरेटेड, आपको पता है डिस्टेंस कितना होता है, ट्वाइस है, separated by a very small distance, separated by a very small distance, और उस डिस्टेंस का नाम क्या दिया है बच्चे हमने, डिस्टेंस ट्वाइस ऑफ ए, ठीक है। अब ये मैंने चीज कंसीडर की। अब हमने क्या निकालना है बच्चे, जो चीज हमें निकालनी है वो किसी एक पॉइंट पे होगा, तो हम उसको लिखेंगे we have to, जो चीज निकालनी है, we have, जो डेरिवेशन है, we have to calculate, we have to calculate electric, we have to calculate electric field intensity, electric field intensity at, कहां पर हमें निकालनी है, कोई एक पॉइंट इमेजिन करेंगे, at point P on the axis of dipole. ये मैं लाइन आपको फिर से समझाता हूँ, एक्सिस ऑफ डाइपोल। तो इसके हिसाब से हमें डायग्राम बनानी है। तो सबसे पहले मैंने क्या बोला इसमें, जो वो चीज़ मैं बताता हूँ आपको। तो मैंने बोला सबसे पहले मैंने दो चार्जेस कंसीडर करने हैं, एक डाइपोल कंसीडर करना है। एक डाइपोल आ गया मेरा ए, दूसरा आ गया मेरा बी। तो एक का नाम मैंने क्या लिया, इन दोनों को ज्वाइन कीजिए सेंटर इनके दोनों के, ठीक है। तो एक आपका चार्ज आ जाएगा माइनस क्यू और दूसरा क्या आ जाएगा आपका प्लस क्यू, क्योंकि पोलैरिटी दोनों की अपोजिट है, ठीक है। तो हमने यही लिखा है ऊपर, Let us consider an electric dipole उसका नाम दिया है A B it consist of two point charges पहला माइनस क्यू ये मैंने डायग्राम में पहला माइनस क्यू ले लिया एंड दूसरा चार्ज क्या लिया है इसमें? एंड दूसरा चार्ज लिया है प्लस क्यू तो मैंने डायग्राम में प्लस क्यू दूसरा चार्ज ले लिया यहाँ पर। Separated by a very small distance तो ये डिस्टेंस जो है, ये क्या होगा? ट्वाइस है। तो अगर मैं इनके बीच का एक पॉइंट ले लूँ ओ तो यहाँ से लेके सेंटर से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस क्या होगा? ट्वाइस ए का हाफ़ यानी कि ए और यहाँ से यहाँ तक कितना होगा? ये भी ए होगा। और ये पूरा का पूरा इन दोनों के बीच के सेंटर का डिस्टेंस क्या होगा? ट्वाइस ए ट्वाइस ए ठीक है? तो अब मैंने क्या कहा? मैंने कहा कि ये एक डाइपोल ए बी है तो ए बी मैंने बना दिया। अब मैंने इसके बाद एक लाइन लिखी है we have to calculate electric field intensity at point P on the axis of dipole तो इस डाइपोल को मैं और एक्सटेंड करूँगा, ठीक है? Let it be एक बहुत दूर पॉइंट है एक्स तो मैंने इसमें इस डाइपोल के रास्ते में on the axis of dipole यानी कि इस डाइपोल के रास्ते में मैं एक पॉइंट कंसिडर करूँगा, उसका नाम होगा बच्चे पी क्या नाम होगा? पी तो वहाँ पे मुझे क्या निकालनी है? Electric field intensity ठीक है? क्या निकालनी है? Electric field intensity तो इस डायग्राम के लिए मैंने एक चीज इमेजिन करनी है। पहला चार्ज मेरा माइनस क्यू है तो Electric field intensity पहली चार्ज की वजह से इस पॉइंट पी पे लगेगी। उसके बाद दूसरा जो मेरा प्लस क्यू है उसकी वजह से भी इस पी पे Electric field intensity लगेगी। तो जो मेरी पहली Electric field intensity लग रही है उसको मैं कहूँगा बच्चे E one P E one P वो किसकी वजह से लग रही है? माइनस क्यू चार्ज की वजह से इस पी पॉइंट पे जो Electric field लग रही है उसे हम क्या कहेंगे? ई वन पी उसकी डायरेक्टेड टुवर्ड्स कहाँ पर होगा? अंदर की तरफ। और दूसरा जो है Electric field यानी कि ई वन की बात क्या आएगा? ई टू पी उसको भी हम क्या कहेंगे electric field E two P और ये ये भी पॉइंट पी पे लग रही है, इस पॉइंट पी पे, पर इस पे ये पी पे कौन लगा रहा है? प्लस क्यू चार्ज तो ई वन पी जो है वो Electric field intensity है on point P due to minus Q charge और ई टू पी जो बाहर की तरफ डायरेक्टेड है एक्स की तरफ जा रहा है, उससे कौन लेके आ रहा है? उसको लेके आ रहा है बच्चे Electric field को due to plus Q charge ठीक है? और ये आपको मैंने डायग्राम पूरी कंसिडर कर दी है ओके और यहाँ से लेके ओ से लेके इस पॉइंट पी तक का डिस्टेंस जो है पी तक का, उसे हम लेंगे, नाम क्या लेंगे? स्मॉल are ठीक है? अब डेरिवेशन से पहले हमें कुछ चीज़ें इमेजिन करनी पड़ेंगी। तो पहली चीज़ जो मैं इमेजिन कर रहा हूँ वो है लेट ओ पी को मैं क्या ले रहा हूँ? आर ले रहा हूँ। अब ए पी किसके बराबर होगा बच्चे देखिए। डायग्राम में देखिए ए पी ये ए ये देखिए पी ये यहाँ पर पी है, ठीक है? ए यहाँ है पी यहाँ है। तो ए पी के बीच में टोटल डिस्टेंस कितना होगा? देखिए यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है? ट्वाइस है है ना? तो देखिए यहाँ पर, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है? आर है, और आर से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है? ए है तो ये आर प्लस ए बन जाएगा। फिर से देखिए ए पी का डिस्टेंस कितना है? पी से लेके ओ तक का डिस्टेंस कितना है? आर तो आगे कितना बचा ये? ए बचा तो आर प्लस ए वैसे ही अगर मैंने निकालना है बीपी तो बीपी मेरे को कैसे निकलेगा? यहाँ से लेके यहाँ तक कितना डिस्टेंस है?
आर, और आर में से अगर मैं ये हिस्सा निकाल दूं, ये पोर्शन निकाल दूं, यानी कि ये वाला ए निकाल दूं, तो ये पीछे का बच जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, मेरा बीपी किसके बराबर हो जाएगा, इस पूरे में से इसको माइनस कर दूं, ये ओ से लेके पी तक का जो डिस्टेंस है उसमें ये वाला हिस्सा अगर निकाल दूं तो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस मेरा आ जाएगा, और वो क्या होगा, पूरे में से ये निकालना है, पूरा कितना है आर, और आर में से ये डिस्टेंस कितना है ए, तो ये बन जाएगा आर माइनस ए। तो देख ही लीजिएगा, इसको समझ लीजिएगा, एपी किसके बराबर हो जाएगा बच्चे, एपी किसके बराबर हो जाएगा सोचिए, एपी बन जाएगा बच्चे आर प्लस ए के बराबर, एंड बीपी किसके बराबर बन जाएगा बच्चे, आर माइनस ए के बराबर। I hope यहाँ तक आपको चीज़ें समझ आ गई हैं। अगर इसमें कोई डाउट है तो प्लीज़ पूछ लीजिए और यहाँ से देख लीजिए इसको अच्छे से, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर होगा मेरे ख्याल से, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब आगे की चीज़ स्टार्ट करते हैं बच्चे। तो ये मैं नए पेज से स्टार्ट करूँ, इसको मैं यहाँ ही रखूँगा, ठीक है। डायग्राम को मैं यहाँ ही रखता हूँ, या आप लोगों के पास भी रहेगी, ठीक है। तो डायग्राम को देख के हमने इसको सॉल्व करना है। अब सबसे पहले जो चीज़ मैं करूँगा बच्चे वो है आपकी क्या चीज़ रह गई है, तो इसको डायग्राम को तो हमें सामने रखना ही पड़ेगा, ठीक है, तभी आप कर पाओगे इसको। तो मैं सबसे पहले इसमें निकाल रहा हूँ बच्चे, देखिए, तो मैं सबसे पहले जो चीज़ निकालूंगा वो निकालूंगा स्टेप टू जो करूँगा मैं उसमें निकालूंगा पहला part, the magnitude of, the magnitude E one निकालूंगा बच्चे पहले मैं, magnitude of electric, electric field intensity, electric field intensity, electric field intensity, ठीक है, समझ आ रहा है बात आपको। Electric field intensity कहाँ पर, electric field intensity at point P, point P पे निकालूंगा, किसकी वजह से बच्चे, ड्यू टू पहले माइनस क्यू की वजह से, due to minus Q charge is given by. तो इसमें कूलम लॉ लगाना है, आपको पता है कूलम लॉ कैसे लगाते हैं बच्चे। तो इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालिए बच्चे। तो सबसे पहले अब देखिए, मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए मैंने बताया था आपको क्या हमारा फॉर्मूला होता था, क्यू बाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर हमारा क्या लगेगा, ई वन किसके बराबर आएगा बच्चे मैग्नीट्यूड में, one by four pi epsilon naught, ठीक है। और पहला चार्ज क्या है आपका, माइनस क्यू पर, इसको हम लेंगे मैग्नीट्यूड में, तो ये माइनस क्यू यहाँ पर क्या बन जाएगा, प्लस क्यू। समझ आ रही है बात बच्चे आपको। तो ये बन गया मेरा माइनस क्यू क्या बन जाएगा, प्लस क्यू। तो यहाँ पर आपका ये के नीचे क्या आएगा, डिस्टेंस स्क्वायर। तो जो आपको पहला वाले के लिए हम डिस्टेंस बना रहे हैं वो क्या बन रहा है मेरा बच्चे, वो मेरा क्या बन रहा है डिस्टेंस, ए माइनस से लेके पी तक, ए पी। तो यहाँ पे मैं डिस्टेंस क्या लिखूंगा, ए पी का स्क्वायर। क्या लिखूंगा बच्चे मैं, ए पी का स्क्वायर, ए पी का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे डिस्टेंस क्या बन जाएगा, डिस्टेंस का स्क्वायर। डिस्टेंस क्या बन गया मेरा, ए पी का स्क्वायर। और इस ए पी की वैल्यू लिखिए बच्चे मैग्नीट्यूड में, E one equal to one by four pi epsilon naught Q upon A P क्या है मेरा, आर प्लस ए का होल स्क्वायर। ये इक्वेशन वन बन गई। सिमिलरली आप सेकंड के लिए भी निकालेंगे क्या, जैसे ऊपर लिखा है magnitude of electric field intensity ठीक है? Same at point P due to minus Q की जगह क्या लिखेंगे आप? प्लस क्यू चार्ज की वजह से। प्लस क्यू चार्ज की वजह से कैसे लिखेंगे मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। ई वन की जगह क्या आ जाएगा? ई टू आ जाएगा। ये वाला पॉइंट आप पूरा फिर से लिखेंगे। एपी की जगह पर यहाँ पर क्या बनेगा इस बारी? इस बार डिस्टेंस क्या बनेगा? इस बार डिस्टेंस बनेगा बच्चे क्या? ये वाला बी पी बी पी तो इस बार हम लिखेंगे बी पी का स्क्वायर तो यहाँ पर लिख दीजिए बच्चे। तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ one by four pi epsilon naught Q by B P का स्क्वायर और इसके बाद ई टू किसके बराबर आ जाएगा बच्चे? One by four pi epsilon naught Q upon, अब इसमें बी पी किसके बराबर था? आर माइनस ए का होल स्क्वायर ये बन गया मेरा इक्वेशन नंबर टू। समझ आ रही है बात? अब देखिए, इस वाले फ़र्स्ट वाले फैक्टर में न्यूमरेटर ऐड हो रहा है, डिनोमिनेटर ऐड हो रहा है, और इस वाले केस में डिनोमिनेटर सब्ट्रैक्ट हो रहा है। जब भी डिनोमिनेटर छोटा होता है, जब भी डिनोमिनेटर छोटा होता है, यानी कि कम हो रहा है तो ऊपर वाली वैल्यू क्या होती है? ज़्यादा होती है। जब डिनोमिनेटर छोटा, न्यूमरेटर हमारा क्या होता है? बड़ा। तो इसमें कोई चीज़ ऐड हो रही है, यानी कि डिनोमिनेटर बड़ा हो गया तो यानी कि न्यूमरेटर क्या होगा? छोटा होगा। समझ रहे हैं? और इस केस में क्या है? कोई चीज़ माइनस हो रही है, यानी कि डिनोमिनेटर मेरा क्या होगा? छोटा। और अगर नीचे छोटी चीज़ हो तो न्यूमरेटर क्या होगा? ज़्यादा होगा। वही चीज़ समझ लीजिए, जैसे इसमें दस को हम पाँच से डिवाइड कर रहे हैं और इसमें हम दस को दूसरे केस में, सेकंड केस में, नीचे वाले केस में दो से डिवाइड कर रहे हैं, तो इसको सॉल्व किया तो पाँच आएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो दो आएगा। ज़्यादा वैल्यू किसमें आई? इस केस में। यानी कि जब डिनोमिनेटर में कोई चीज़ माइनस हो तो न्यूमरेटर की वैल्यू ज़्यादा होती है। यानी कि इसके ये क्या चीज़ है? ई टू है, तो यानी कि इसलिए तो हम एक चीज़ लिख सकते हैं, so E two is greater than E one. तो इसको लिखने से पहले आप क्या लिखेंगे? जब आपने ई वन लिखा तो यहाँ पे आप लिखेंगे direction, the direction of, direction of E one किसके अलोंग है? Is along, मैंने बताया था अंदर की तरफ आ रहा है, यानी कि पी ऑफ ए। और इसमें लिखेंगे डायरेक्शन ऑफ ई टू की डायरेक्शन कहाँ है? बाहर की तरफ जा रहा है, is along बाहर की तरफ, यानी कि पी एक्स आ जाएगा बच्चे, पी ऑफ एक्स। ये डायग्राम में आपको दिख जाएगा, ये देखिए ये पी एक्स, ई टू कहाँ जा रहा है? बाहर की तरफ, और ये कहाँ आ रहा है? अंदर की तरफ, ठीक है। अब इसको छोड़ते हैं, तो अब E two minus E one, तो बड़ा जो है उसमें से हम छोटे को माइनस करेंगे। तो हम क्या करेंगे, ई कैसे निकालेंगे? ई टू बड़ा है ई वन से, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ई कैसे निकालेंगे? ई टू में से ई वन को माइनस करेंगे, ई टू में से ई वन को माइनस करेंगे। तो लगाइए वैल्यूज बच्चे, one by four pi epsilon naught तो इधर कॉमन है ना दोनों केस में, कि one by four pi epsilon naught दोनों में कॉमन है, तो इसको मैं कॉमन डायरेक्टली लिख दूं, और ऊपर क्यू भी है तो मैं चलो पूरा लिख देता हूँ पहले। तो one by four pi epsilon naught Q by, पहले वाले केस में आर, ये ई टू है तो आर माइनस ए का होल स्क्वायर, और आगे साइन क्या है? माइनस है तो माइनस लगाएँगे। फिर से one by four pi epsilon naught Q उधर भी है, और इसमें क्या बनता है? ई वन में आर, नीचे डिनोमिनेटर में आर प्लस ए का होल स्क्वायर। अब देखिए इन दोनों में ये क्यू भी कॉमन है, one by four pi epsilon naught भी कॉमन है, इसको मैं डायरेक्टली बाहर लिख देता हूँ, तो इसको कॉमन बाहर निकाल देता हूँ, one by four pi epsilon naught Q को बाहर कॉमन निकाल देता हूँ, तो ये क्या बचेगा अंदर, one by R minus A का whole square minus one by R plus A का होल स्क्वायर, ठीक है। अब इधर आप एलसीएम लेंगे तो ई को ऐसे रखेंगे और one by four pi epsilon naught भी ऐसे का ऐसे ही रहेगा, क्यू भी ऐसे का ऐसे ही रहेगा। इधर एलसीएम लीजिए, ये ऊपर आ जाएगा तो आर प्लस ए का होल स्क्वायर माइनस ये वाला इधर नीचे जाएगा आर माइनस ए का होल स्क्वायर अपॉन ये ए माइनस बी को दो बार लिखिए, आर माइनस ए दो बार है ना स्क्वायर, तो आर माइनस ए, और इधर भी दो बार स्क्वायर है तो इधर आर प्लस ए, आगे भी आर प्लस ए, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गई बात। अब देखिए ई ऐसे का ऐसे ही रखिए, इधर खोलिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोलिए तो क्या बनेगा, पहला A square plus B square यानी कि R square plus A square plus two A B, A square plus B square plus two A B, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। वैसे यहाँ माइनस लगाएँगे तो पहले माइनस लगाता हूँ, यहाँ ब्रैकेट लगाता हूँ, इसको खोलिए A square plus B square minus ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर है तो माइनस टू ए बी आ जाएगा, तो माइनस टू ए आर आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और नीचे ये दो दो बार है तो यहाँ देखिए A square minus B square ये दो बार आ रहा है, तो इसको हम ऐसे लिख सकता हूँ ना मैं, देखिए इसको गलती, एक इसका माइनस वाला एक प्लस वाला और ये माइनस वाला, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी यानी कि A square minus B square, और फिर से इसकी जोड़ी, इसकी जोड़ी इस वाले की इसके साथ, तो A plus B A plus B, तो A R square minus A square. यहाँ तक समझ आ गई बात आपको। अब देखिए इसको मैं ऐसे ही लिख रहा हूँ, इसको मैं फिर से नहीं लिख रहा, यहाँ पर न्यूमरेटर सॉल्व करके दे रहा हूँ बस आपको। तो देखिए न्यूमरेटर में क्या होगा, R square plus A square plus two A R minus में कर दिए माइनस आर स्क्वायर, ये माइनस से मल्टीप्लाई हुआ, ये भी माइनस से मल्टीप्लाई होगा, माइनस ए स्क्वायर आ गया, फिर ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस टू ए आर, ठीक है। और डिनोमिनेटर हमारा सेम टू सेम रहेगा, ठीक है। काटिए, आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट गया, ए स्क्वायर ए स्क्वायर कट गया, ये टू ए आर और टू ए आर प्लस हो रहा है, यानी कि क्या बन जाएगा फोर ए आर। तो मैं इसको अगले पेज में लिख देता हूँ, ठीक है। तो मेरा क्या बनेगा, ई किसके बराबर आएगा बच्चे, ये तो मेरा सामने से पहले से ही बाहर कॉमन है four pi epsilon naught into Q, और अंदर क्या बचा बच्चे मेरा, पहले मेरा नीचे बचेगा, आप बताइए क्या बचा है, तो मेरा बचा है R square minus A square और R square minus A square. ये दो बार आ रहा है तो मैं इसको होल स्क्वायर भी लिख सकता हूँ, पर यहाँ पर क्या बना मेरा, दोनों को प्लस किया तो फोर ए आर। अच्छा, अब इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ one by four pi epsilon naught four A R को ऐसे ही रहने दीजिए, और यहाँ पर ये भी एक चीज जब बेसिस आर सेम पावर इसकी पावर वन इसकी पावर वन, तो ये भी एक बार ये भी एक बार, तो इनको मैं स्क्वायर लिख सकता हूँ, और एक बार लिख के इसका मैं होल स्क्वायर लिख सकता हूँ ना, क्योंकि दो बार चीज आ रही है, ठीक है। तो अब इसके बाद क्या बचेगा बच्चे, हमें कंडीशन लगानी है कि जब इफ ये मेरा आर स्क्वायर अगर ए स्क्वायर से बड़ा है, इफ आर स्क्वायर इज बड़ा is greater than A square, तो मेरा आर स्क्वायर अगर ए स्क्वायर से बड़ा है तो अगर इसमें से मैं माइनस करूं, बड़े में से छोटी सी चीज माइनस करूं तो वो लगभग क्या होगी, इतनी ही रहेगी। इसका मतलब क्या है, अगर आर मेरा वन थाउजेंड है और वन थाउजेंड में से मेरा जो ए स्क्वायर है ये दस है, तो मैं अगर माइनस करूं तो ये लगभग नौ सौ नब्बे अप्रोक्सीमेटली हजार के बराबर ही है। तो मैं इसको क्या लिखूंगा, R square minus A square को किसके बराबर लिखूंगा, आर स्क्वायर के। तो भाई इसमें चेंज कीजिए, यहाँ पे ई ऐसे का ऐसे ही रहेगा और यहाँ पर one by four pi epsilon naught ऐसे का ऐसे ही रहेगा और यहाँ पर फोर ए आर, देखिए फोर को मैंने तोड़ना है, यहाँ पर क्यू लिखना मैं भूल गया सॉरी, तो यहाँ पर लिखिए टू, फोर को टू इंटू टू फॉर्म में तोड़िए, two into two into A into R upon बच्चे देखिए इधर इस पूरे को सॉल्व किया तो क्या आया, आर स्क्वायर और ऊपर होल स्क्वायर है, तो आर स्क्वायर अंदर मेरा सॉल्व हुआ और बाहर क्या है होल स्क्वायर, तो ये क्या बनेगा one by four pi epsilon naught, अब मल्टीप्लाई में लिखिए Q into two into twice A into R upon नीचे आर स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे तो आर की पावर फोर, ये आर कटा और ये एक कटा तो आर थ्री बच जाएगा ये। तो क्या बचा मेरे पास यहाँ पर one by four pi epsilon naught. अब क्यू और ट्वाइस ए को मल्टीप्लाई करूं तो वो क्या होता है, क्यू इंटू ट्वाइस ए को मल्टीप्लाई करूं, ठीक है, तो वो किसके बराबर होता है बच्चे आपको पता होगा, इस वाले टू को बाहर निकाल दो तो ये टू ऐसे कैसे रहेगा, अपॉन नीचे क्या है आर क्यूब, तो क्यू इंटू ट्वाइस ए क्या होता है dipole moment, we know, we know, तो डाइपोल मोमेंट किसके बराबर होती है क्यू इंटू ट्वाइस ए, तो यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे, यहाँ पे आप ई लगा दीजिएगा पूरा सेम टू सेम, तो ई किसके बराबर आएगा बच्चे इलेक्ट्रिक फील्ड, तो यहाँ पर लगा दीजिए one by four pi epsilon naught twice of magnitude of P upon नीचे क्या आया आर क्यूब। इसका मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का क्या रिलेशन है आर के साथ, अगर ये सारा मैं कांस्टेंट ले लूं और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी तो वन बाई आर क्यूब, तो ये आपका लास्ट रिजल्ट आ गया। आप यहाँ तक भी छोड़ सकते हैं। तो this is the this is required result for electric field intensity due to axial line, जो आपकी हेडिंग है, ठीक है बच्चे। तो ये समझ आ गया होगा आई होप आपको, ठीक है। तो ये डेरिवेशन को एक बार फिर से ऊपर से दिखा देता हूँ, अगर कुछ डाउट है आपको तो, ठीक है बच्चे, समझ आ गई।